हमारे पास एक वीडियो आया, उस वीडियो के माध्यम से हमसे ये पूछने की कोशिश की गई कि नेक्स्ट डे की मूवमेंट्स या जो अपने प्री डिफाइंड एरियाज या लेवल्स होते हैं, उन लेवल्स के पास से हम किस साइड के मूवमेंट्स को तय कर सकते हैं। हमें नेक्स्ट डे बाइंग करनी या सेलिंग की अपॉर्चुनिटीज़ फाइंड करनी है, ये हम कैसे तय करेंगे। सबसे पहले तो वो वीडियो आप देख लीजिए।
गुड आफ्टरनून सर। कल के मार्केट एंड के मार्केट डे के वीक एंड के बाद में ये चार्ट निकला है, जो हमारा जैसा हमारा सिस्टम है उस सिस्टम से कि प्रीवियस डे से volume हाई है but mother and baby formation बना है यहाँ पर सर। सर एक डाउट ये है, जैसे मैंने आपके प्रीवियस वीडियोस देखी YouTube पर, उसमें आपने इम्पोर्टेंट कैंडल डिसीजन कैसे करना है वो भी बताया है। और जैसे कि समझिए ये 21 मार्च से मैंने लेवल मार्किंग शुरू किया है, बिकॉज यहाँ से मार्केट नीचे ना जाके मार्केट का रिवर्सल हुआ है। तो 21 मार्च की जो कैंडल है वहाँ से मार्केट हाई लगाया है 23 मार्च की कैंडल में विथ volume इंक्रीजमेंट के साथ में इसका हाई लगा है। अगेन सर यहाँ पर रेड कैंडल बनी है 29 मार्च को, जिसने अपने लो को प्रोटेक्ट किया है 23 मार्च के लो, 21 मार्च के लो। अपार्ट इसमें भी volume हाई हुआ है सर उसका, बट उसने लो को प्रोटेक्ट किया है। यहाँ से रिवर्स हुआ है मार्केट। ये जो कैंडल है सर, इधर भी volume का इंक्रीजमेंट इंक्रीज हुआ है compare to all previous day 5 अप्रैल को, बट हाई प्रोटेक्ट हुआ है यहाँ पर। Then next day high breakout हुआ है, अच्छा मोमेंट मिला है। और हाई के ब्रेकआउट के बाद 6 अप्रैल के बाद में मार्केट टोटली साइडवेज रहा है सर। और साइडवेज मार्केट को 4 अप्रैल की मैंने हाई को तोड़ा है, साइडवेज हाई को तोड़ा है, मीन्स नाइन फिफ्टी सिक्स के लेवल को 4 अप्रैल की मार्केट ने तोड़ा है और प्री डिफाइंड लेवल 981 तक पहुंच के वो स्टॉप हुआ है, डे एंड हुआ है। सर मेरा डाउट अब ये है, क्योंकि ये प्री डिफाइंड एक लेवल है जो कि रेजिस्टेंस जैसा काम कर रहा है, इधर volume भी हाई हुआ है चार, चार मई को, वहां से मार्केट ऊपर नहीं सस्टेन कर पा रहा है, ऊपर ब्रेक नहीं कर पा रहा है, लेकिन volume इंक्रीज हो रहा है sir day by day by day, but price ऊपर ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ से दस मई से अगर काउंटिंग करते हैं सर, दस मई, इलेवेंथ मई एंड ट्वेल्थ मई, इन तीनों डेज कंटिन्यूसली volume इंक्रीज हुआ है, जिसमें कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ में मदर बेबी फॉर्मेशन हुआ है, जैसा हमारा एक सेटअप है उस हिसाब से। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अब ये हम क्या इसे कंसिडर करें कि अब ये 981 का लेवल ब्रेक होने वाला है?
या मार्केट यहाँ से रिवर्स होने वाला है, ये कैसे डिफाइन कर पाएंगे सर हम?
अब इस पर्टिकुलर वीडियो का रिप्लाई करने में उतना ही समय जाएगा, तो हमने सोचा कि थोड़ी सी मेहनत करके इसको और अच्छे से बना करके हम अगर आप लोगों तक शेयर कर देंगे तो आपको भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड अभी आगे बढ़ते हैं इस वीडियो को पूरा एनालाइज करते हैं। वीडियो के एनालिसिस इन द सेंस कि जो भी क्वेश्चन इसके अंदर पूछा गया इसके बेसिस पर हम लोग कोरामंडल को देखेंगे, कोरोमंडल को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे और इसके बेसिस पर बाकी और भी जो भी चार्ट्स होंगे उसको आप देखने की कोशिश करना। देखिए बेसिकली पूछा क्या जा रहा है कि ये एक एरिया है, ये मार्किंग के पॉइंट्स अपने बन गए। प्राइजेस ने किया क्या है, सिंपली हम लोग एक काम कर लेते हैं कि स्विंग्स को मार्क कर लेते हैं। अभी स्विंग्स को मार्क करना ज़रूरी क्यों है, एक लो अगेन एक हाई। अभी कुछ पॉइंट्स हमने मार्क कर लिए। प्राइस ने क्या किया, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर दिया विद volume, volume के ब्रेकआउट के साथ प्राइस ने एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया एंड अगेन डाउन साइड के मूवमेंट्स। अब जिस कैंडल ने लो लगाया था इस कैंडल के हाई से प्राइस ने वापस फिर अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की एंड यहाँ से इसके अंदर ब्रेकआउट्स आ गए एंड volume के साथ में ब्रेकआउट आया। क्योंकि volume के साथ ब्रेकआउट्स आए और प्राइस अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को एक अच्छे खासी क्वांटिटी के साथ ब्रेक कर चुका है, दैट्स वाई प्राइस यहाँ पर सस्टेन हो गया। वापस से प्राइस देखिए नीचे की तरफ आया एंड फिर से यहाँ पर जो ब्रेकआउट में वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट कर रही है मार्केट। ये क्यों इतनी वॉल्यूम्स क्यों आ रही है किसी भी रेंज को ब्रेक करने के लिए? क्योंकि ये रेंज कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, ये जो प्राइस का रेजिस्टेंस एरिया है ये इंपॉर्टेंट है। सारी मार्किंग हम लोग डिलीट कर देते हैं।
हमारे पास दो पॉइंट्स हैं। या
अब अगेन देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो गया एंड इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए मार्केट ने फिर से यहाँ पर एक volume की एक्टिविटी दिखाई। यहाँ पर प्राइस ब्रेकआउट हो गया। अभी किस कैंडल ने ब्रेकआउट किया है? नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल। आप एक काम करो, नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल के लो को मार्क कर लो। बेसिकली होता ये कि नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल को जो भी कैंडल ब्रेक करेगी, अब यहाँ पर एक और कैंडल बन जाए, ये वाली कैंडल, एंड इसके बाद में एक और कैंडल बनती है, उसका पर्टिकुलर एक स्ट्रक्चर होता है, तब हम लोग देखते हैं कि इसका ट्रेंड चेंज हुआ। तो यहाँ पर हम लोग क्या देखेंगे कि फर्स्ट स्टेप ही क्रॉस नहीं कर पाई है मार्केट। नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल के लो के नीचे मार्केट नहीं निकल पाई है, इस लो से ही प्राइस ने सपोर्ट लेना शुरू कर दिया एंड प्राइस ने एक ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ दिखा दिया, अप मूव दिखाया है एंड volume के साथ में, एंड ये भी हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट बन जाएगा। इसके अलावा अगर हमारे लिए ये कैंडल इंपॉर्टेंट है ग्रीन वाली, क्योंकि इसके लो से प्राइस ने सपोर्ट लिया है, यहाँ पर वॉल्यूम्स आई हैं और पिछले रेजिस्टेंस को इस कैंडल ने ब्रेक किया है। सेम चीज़ यहाँ पर हुई है, पिछले रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, volume आई है, प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। यहाँ पर इस कैंडल का लो मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि प्रीवियस कैंडल का लो मेरे लिए इंपॉर्टेंट था। बाकी सारी मार्किंग्स को आप डिलीट कर दो।
एक चीज़ समझ में आई कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है विद volume. सिर्फ ब्रेकआउट्स ही नहीं हो रहे, यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी हमको दिखाई पड़ रही है मार्केट के अंदर कि प्राइस हमारा रुक रहा है। क्वेश्चन ये है कि प्राइस में अब हमें एक नया रेजिस्टेंस देखने को मिल गया। अब यहाँ से हम लोग क्या देख सकते हैं, हम इसको बाई कर सकते हैं या नेक्स्ट डे हम सेल करने का मूवमेंट देखेंगे कि सेल करेंगे क्या। बेसिकली अगर डाउन से अप साइड की तरफ हम काउंटिंग करते हुए, रीडिंग करते हुए आ रहे हैं, तो हम यही देख रहे हैं कि प्राइस अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है। और अभी जिस एरिया पर प्राइस है, क्या पास्ट में यहाँ पर रेजिस्टेंस लिए गए हैं? एंड यहाँ से एग्जैक्ट मार्केट ने एक डाउनफॉल दिखा दिया, यहाँ पर मार्केट रुक गई, सस्टेन कर गई, क्योंकि इस कैंडल के लो को ब्रेक किया नहीं गया है। तो हमें क्या करते हैं ना कि इस जगह पर इस रेड वाली कैंडल के लो को मार्क कर लेते हैं। तो प्राइस ने कुल मिलाकर के ये एक सपोर्ट एरिया फॉर्म कर दिया और अप में हमें एक रेजिस्टेंस मिल गया। देखिए क्या हो सकता है नेक्स्ट डे की अगर हमें मूवमेंट देखनी है कि किस तरह की मूवमेंट्स हो सकती है, हम लोग बाई का अपना एक व्यू बना करके चलेंगे या सेलिंग का व्यू बना करके चलेंगे। तो बेसिकली कोरोमंडल के अंदर जो हमें इस वक्त लग रहा है कि प्राइस एक higher high higher low, higher high higher lows, ये दो पैटर्न्स फॉर्म करते हुए चल रहा है। अब क्या हो रहा है कि मार्केट अपनी प्रीवियस रेजिस्टेंस के पास में आ गई है, एग्जैक्ट प्रीवियस रेजिस्टेंस के पास में आई है। अभी कुछ दिन तक हो सकता है कि प्राइस आपकी इस ग्रीन वाली कैंडल के लोज तक रहे। कब तक ये लोज तक रह सकती है कि डाउन का मूवमेंट दिखाए? जब तक प्राइस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर नहीं निकले, जब तक प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल फोर्थ ऑफ मई के ऊपर नहीं निकलेगी, हम लोग इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना करके इसमें सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही करेंगे, रोज शॉर्ट, शॉर्ट सेलिंग करेंगे। जब प्राइस इस स्ट्रक्चर को ब्रेक करके अप साइड की तरफ निकलेगा, जैसे ही अप साइड की तरफ निकलेगा, क्योंकि प्रीवियस स्ट्रक्चर्स को रीड करके हमें क्या पता चल रहा है कि यहाँ पर वॉल्यूम्स आई हैं, तो मे भी चांस है रिजल्ट्स आए हैं। ब्रेकआउट इतनी जल्दी ना हो, क्योंकि रिजल्ट्स के बेसिस पर हो सकता है कि यहाँ पर पोजीशंस बनाई गई हों, हम लोग उसके ऊपर जा ही नहीं रहे हैं। हमें बस ये देखना है, क्योंकि एक नॉर्मल मेंटेलिटी क्या होती है, रिजल्ट्स आए, अच्छा जल्दी जल्दी बाई कर लो, या अच्छे रिजल्ट्स नहीं आते तो सेल कर दो। एक्चुअली जो बिग प्लेयर्स होते हैं ना, ये यहीं पर ट्रैप करने की कोशिश करते हैं। हमारा काम इनसे बचने का है, उनके पीछे पीछे चलना है। बचने की कोशिश करो कि पूरी मार्केट, पूरा इंडिया यहाँ पर देख रहा है कोरोमंडल को कि रिजल्ट्स आए हुए हैं, क्या हो सकता है, मे बी यहाँ से प्राइस बाई हो जाए, लेकिन क्योंकि रिजल्ट्स हैं तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, प्राइस इतनी जल्दी बाई नहीं होगा, वो साइड पे रहेगा, मे बी हो सकता है वो नीचे की साइड में भी गिरे, एंड यहाँ से अचानक एक कैंडल ऐसी बनेगी कि जो पूरे हाइस को ब्रेक करके अप साइड की तरफ चली जाएगी। मोरल ऑफ द स्टोरी, जब तक प्राइस फोर्थ ऑफ मई के हाई के ऊपर आपको एक्टिविटीज़ ना दिखा दे, कैंडल हाइज को ना ब्रेक करने लग जाए, रेजिस्टेंस को ना ब्रेक करने लग जाए, तब तक हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग ही करेंगे। तो कुछ पॉइंट्स हमारे पास बनेंगे, जैसे कि इस कैंडल का मेरे लिए क्लोज एंड हाई इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जब जब प्राइस आपको फोर्थ ऑफ मई के क्लोजिंग, क्लोजिंग के पास दिखेगा, तब तब हम इसको शॉर्ट सेलिंग करेंगे।
प्राइस अगर नीचे की दिशा में जा रहा है तो सेलिंग करेंगे, selling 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 and सिर्फ और सिर्फ सेलिंग। ये वाली जो कैंडल आप देख रहे हो नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल, क्यों? क्योंकि इसने प्रीवियस स्विंग को ब्रेक किया एंड इसके अंदर काफ़ी अच्छी volume आई है, तो ये भी एक रेजिस्टेंस का पॉइंट बन जाएगा। बाई मत करना, जब आपको मौका मिले आप इस एरिया के पास से शॉर्ट सेलिंग करना। और बाई कब करोगे? जब प्राइस आपका इस रेंज के ऊपर निकलेगा आप बाई कर लेना। कोई भी चार्ट, कोई भी चार्ट आप रीड कर लो, जैसे कोरोमंडल के अंदर। दूसरा ये क्या है, अपोलो हॉस्पिटल। अब अपोलो हॉस्पिटल में क्या हो रहा है, हम लोग सिंपली कुछ स्विंग्स को मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर हम स्विंग को मार्क कर लें तो देखिए प्राइस ने क्या किया है, volume के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट करने की कोशिश की, बट ब्रेकआउट सस्टेन नहीं हुआ, प्राइस नीचे गिर गया। ठीक है, बट यहाँ पर स्विंग्स प्रोटेक्ट हुए हैं, अगर वीक है तो फिर ये नीचे गिर जाएगा। अगेन देखिए मार्केट ने मूवमेंट हमें अप साइड की तरफ दिखाया, हैवी volume आई, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, प्राइस सस्टेन करिए अप साइड की तरफ, इसने क्लोजिंग की एंड यहाँ से अप मूव्स इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं आपको। क्या हो सकता है, क्योंकि स्विंग्स ये हैं हमारे अपोलो हॉस्पिटल के, और अगर हम इस स्विंग को मार्क कर लेते हैं तो आपको प्रीवियस रेजिस्टेंस देखिए कितनी अच्छी तरह से मार्केट रिजेक्ट हुई है। अगेन यहाँ पर देखिए प्राइस ने सपोर्ट्स लिए। ये रीडिंग के स्किल्स हैं, धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेंगी जब जैसे आप जैसे जैसे प्राइजेस में आगे बढ़ते चले जाओगे, जैसे जैसे प्राइस को आप रीड करते जाओगे, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। अपोलो हॉस्पिटल, क्योंकि अभी अपोलो हॉस्पिटल एक प्योर रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, पूरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, तो जब तक प्राइस आपके इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करेगा तब तक हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे। और जैसे ही प्राइस फोर सिक्स डबल फाइव के ऊपर निकलता है हम लोग इसके अंदर बाइंग करेंगे अपोलो हॉस्पिटल। इंपॉर्टेंट चीज़ कि हम ना तो यहाँ पर बाइंग करना या सेलिंग करना, ये सारी चीज़ें हम ना तो बता रहे हो, ना ही ये सब बताने के लिए हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। जस्ट ये जो क्वेश्चन आपने देखा था, ये जो वीडियो भी आपने देखा है, इसमें पूछा गया है कि अगर कोई भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, हमारे पास प्री डिफाइंड कोई एक एरिया है, पॉइंट है, तो उसके ऊपर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है या नेक्स्ट डे के लिए अगर अपना व्यू बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे। तो आई होप इस पूरे एरा से आपको समझ में आया होगा कि कैसे हम लोग रीडिंग करेंगे। अगर कोई पॉइंट एक रेजिस्टेंस एरिया है, अब इस रेजिस्टेंस को volume के साथ ब्रेकआउट किया जा रहा है, वॉल्यूम्स भी अच्छे आए हैं और ब्रेकआउट कर गया, प्राइस सस्टेन है, अगेन यहाँ से अपसाइड की तरफ प्राइस जा रहा है एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए इस कैंडल में, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस सस्टेन कर गया। प्रीवियस मूवमेंट को देखते हुए प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है। लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया था इसमें हमने आपको एक चीज़ दिखाई थी कि रेजिस्टेंस अगर हमें मल्टी टाइम फ्रेम का यूज़ करना आ गया तो बहुत काम अपना आसान हो जाता है, बहुत आसान हो जाएगा काम। एंड यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्राइस का एक resistance point lower time frame पर भी वहाँ पर रेजिस्टेंस है एंड हायर टाइम फ्रेम्स के पास भी वहाँ पर रेजिस्टेंस है। तो जब तक प्राइस अपने इन स्विंग्स को ब्रेक नहीं करेगा, जब तक ब्रेक नहीं करेगा ना, इसके अंदर आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है। और जैसे ही प्राइस अपने इस स्विंग को ब्रेक करके अप साइड की तरफ निकल जाएगा, आप बाइंग देखोगे किसी भी स्टॉक के अंदर। बहुत सिंपल सी चीज़ है।
ये है ना, प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तभी तो अपसाइड की तरफ जाता है ना। तो जब तक रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं होंगे शॉर्ट सेलिंग, रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएंगे आप यहाँ से बाइंग करोगे। लेकिन पॉइंट्स जो होंगे आपके पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट जहाँ से आप बाई करोगे वो यही होना चाहिए। इसके अलावा अगर कहीं से आप करोगे तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि आप ट्रैप हो जाओ। रिजल्ट्स अच्छे आते हैं तो इस केस में आकर के, इस भ्रम में आकर के किसी भी स्टॉक को फटाक से बाई नहीं कर लेना होता। हम जो रिटेलर्स हैं ना, पब्लिक के पास में बासी न्यूज़ आती है, बासी न्यूज़, किसी का नाम लेना सही नहीं है, कितने भी आप न्यूज़ चैनल्स वगैरह देख लो, अपने पास बहुत जो ऑलरेडी न्यूज़ेस कंपनीज के पास पहुंच चुकी होती हैं तब हमारे पास आती है। इनसे बचने का कोई तरीका नहीं है, लेकिन बस दिमाग तेज़ रखो अपना। किसी भी स्टॉक में आपको लगे कि बड़ा अच्छा रिजल्ट आने वाला है या अब अच्छा रिजल्ट आया है तो फटाक से बाई नहीं, या रिजल्ट्स अच्छे नहीं, कंपनी परफॉर्म नहीं कर रही है ठीक तरह से तो उसको सेल कर दो, ऐसा भी नहीं करना होता। जिस भी स्टॉक में बहुत ज़्यादा शोर देख रहे हो हो रहा है, मीडिया में, सोशल मीडिया में, टीवी में, न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में, वेबसाइट्स पर, समझ लो कि उस स्टॉक से दूर भागने का समय है। जिस भी स्टॉक में आप देख रहे हो कि शोर है, शोर का मतलब कि पब्लिक का ध्यान उस स्टॉक की तरफ खींचा जा रहा है, पब्लिक का ध्यान आकर्षित किया जा रहा है। आकर्षित अगर होगी पब्लिक किसी स्टॉक की तरफ तो वो क्या करेगी, या तो बाई करेगी या सेलिंग करेगी। तो कुल मिलाकर के आपको उस स्टॉक की तरफ खींचा जा रहा है। इस साइकोलॉजी को समझो कि क्यों बुलाया जा रहा है। अब अगर बुलाया जा रहा है तो या तो किसी नेगेटिव न्यूज़ के थ्रू बुलाया जाएगा या पॉजिटिव न्यूज़ के थ्रू बुलाया जाएगा। अगर पॉजिटिव न्यूज़ के थ्रू बुलाया जा रहा है तो मतलब कि कहीं ना कहीं आपको बाई करने के लिए उसके अंदर बढ़ावा दिया जाता है कि आप बाई करो, बाई करो। या अगर बुरी न्यूज़ेस हैं तो आपको फिर सेल करने के लिए बोला जाएगा। इन सारी चीज़ों से बच करके रहना होता है। जिसमें कि लगे ज़्यादा शोर हो रहा है, नज़रें निगाहें तिरछी कर लो उस तरफ, रुक संभल जाओ, रिजल्ट्स थोड़े दिन के बाद सामने आ जाएंगे। डू योर ओन एनालिसिस, खुद अपनी एनालिसिस करो, अच्छा स्टॉक पकड़ लो, रीड करो, ट्रेड करो। यही तरीका होता है काम करने का, कामयाब होने का। आई होप कि समझ में आया होगा, है ना। छोटी सी चीज़ बतानी थी, काफ़ी बड़ा वीडियो बन चुका है। सो कुछ अगर डाउट होता है इससे रिलेटेड तो हमें कमेंट कर दीजिएगा, उसका रिप्लाई हम आपको कर देंगे। सो थैंक्स. एंड आज जो ट्रेड हमने किया था उसको तो टेलीग्राम पर हम लगातार अपडेट कर रहे थे। ये TELEGRAM CHANNEL है, यहाँ पर देखिए एक्सिस बैंक को ट्रेड किया था एंड कुछ स्क्रीनशॉट्स वगैरह भी हैं, कुछ चीज़ें देखिए छोटे छोटे जो इंस्ट्रक्शंस है वो यहाँ पर हम दे रहे थे। और 1450 क्वांटिटी के साथ में ये ट्रेड हुआ था, टारगेट डन वगैरह ये सब। अच्छा हाँ, ये समीर का स्क्रीनशॉट है, सचिन है, कौशल है, हाँ। और आज का जो प्रॉफिट अपना हुआ था करीब चार हज़ार, फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड हुआ था, बिकॉज मूवमेंट्स मिले नहीं थे, एक्सिस बैंक साइड भी हो गया था, तो सेकेंड हाफ में कोई मूवमेंट नहीं मिले, तो इस वजह से मज़ा नहीं आया ट्रेड्स के अंदर। आज का ये अपना ट्रेड था। Okay, so thanks, good bye. And TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks and we will meet again.